Hey guys, welcome back to krstudyadda. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक नया वीडियो लेकर के आई हूँ, एक नई अपडेट के साथ, जिससे आपको काफ़ी प्रॉफिट होने वाला है। जो लोग यहाँ पर वर्क कर रहे हैं या जो आगे वर्क करना चाहते हैं, जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, होने वाली है, जिनकी अभी वेटिंग में है, जो भी है, और जो लोग NCL की या कोल इंडिया की किसी भी सब्सिडी की तैयारी कर रहे हैं कि आगे चल कर के हम उस पर जॉब लेना चाहते हैं, तो ये वीडियो उन सब लोगों के लिए है। अगर आप NCL के या फिर कोल इंडिया के किसी भी सब्सिडी के एम्प्लॉई हैं तो आपका ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि वहाँ पे क्या चीज़ें हो रही हैं, हमें वहाँ पे जॉब के साथ साथ ये सारी चीज़ों का भी पता होना बहुत ज़रूरी होता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक न्यूज़ आई हुई है, वर्चुअल मीटिंग हुई है अभी वहाँ पर, तो उसमें लिखा हुआ था, कोयला कर्मियों के वेतन समझौते को लेकर संयुक्त मांग पत्र बनाने पर सहमति। सीधी सी बात है यार, जॉब करते हैं तो जॉब में सबसे मेन पॉइंट होता है आपका सैलरी पैकेज। तो अगर आपको उसके बारे में नॉलेज नहीं होगा कि अभी आपको कितनी मिल रही है, कितनी मिलनी चाहिए, मतलब आपकी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिल रही है या नहीं मिल रही है, इन सब चीज़ों के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी एक वर्चुअल मीटिंग हुई है जिसमें आपके सैलरी पैकेज को लेकर ही बात की गई है। वहाँ पर यह बोला गया है कुल वेतन में 50% वृद्धि की मांग की गई है यूनियन के द्वारा, ठीक है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है, जो लोग वर्क कर रहे हैं, जो वर्क करना चाहते हैं, उन सब के लिए आपकी जो सैलरी पैकेज है वो बहुत जल्द बढ़ने वाला है। इनफैक्ट अगर मैं बोलूँ तो जो लोग न्यू ज्वाइनिंग करेंगे शायद उन्हें एक नया सैलरी पैकेज मिलेगा, क्योंकि जब तक आपकी ज्वाइनिंग होगी तब तक इसकी मीटिंग भी हो चुकी होगी और जो भी रिजल्ट होंगे शायद वो भी आ चुके होंगे, प्रॉबेबली चांसेस हैं। तो चलिए पहले एक नज़र डालते हैं इसमें लिखा क्या हुआ है। कोयला कर्मियों के वेतन समझौते के दौरान बैठने वाली चारों सेंट्रल ट्रेड यूनियनों ने संयुक्त मांग पत्र बनाने पर सहमति बना ली है। बहुत अच्छी बात है। बुधवार को मत हुई जो वर्चुअल मीटिंग हुई थी उसमें 30 जून को 2021 को जो मिलने वाले वेतन में, मतलब 30 जून को जो मीटिंग होने वाली है उसके रिगार्डिंग उन्होंने जो सैलरी है उसमें जो वेतन है उसमें 50% वृद्धि की मांग की है। यह तय किया गया है कि 5 जून तक ड्राफ्ट को अंतिम रूप दे दिया जाएगा, 10 जून तक इसे प्रबंधन को सौंप दिया जाएगा। मांग पत्र में सालाना छः फीसदी वेतन वृद्धि की मांग की गई है। इसका मतलब ये है पर ईयर जो आपका इंक्रीमेंट लगता है लगभग 3%, तो उसे यहाँ पे 6% करने के लिए बोला गया है। ये देखिए आगे यहाँ पर ये लिखा भी हुआ है कि जो अभी तीन फीसदी है, मतलब जो अभी 3% है उसे 6% बोला गया है। तो सीधी सी बात है 6% इंक्रीमेंट लगेगा तो आपकी काफ़ी सैलरी में थोड़ा बहुत इंक्रीजेस जो ज़्यादा हो जाएंगे।
आश्रितों को नौकरी देने के मामले में तय उम्र सीमा को पूरी तरह समाप्त करने की मांग भी की जाएगी। मांग पत्र में ए टू नाम से एक नया प्रमोशनल पद सृजित करने तथा हर साल गैर अधिकारी से अधिकारी बनने की वैकेंसी निकालने की भी मांग की जाएगी। तो बहुत जल्द एक अच्छी वैकेंसी भी आएगी जो यहाँ पर लिखा हुआ है, गैर अधिकारी से अधिकारी बनने की वैकेंसी निकालने की मांग की जाएगी। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है। वार्ता के दौरान गंभीर बीमारी की श्रेणी में कोरोना को भी शामिल किया गया है, करने की मांग की गई है और शामिल करने की मांग प्रबंधन से होगी। कर्मियों का जो ग्रुप इंश्योरेंस कराने की मांग भी की जाएगी कि उनका ग्रुप इंश्योरेंस कराया जाए। कर्मियों को रेडिएशन भत्ता, नर्सों को नर्सिंग भत्ता बढ़ाने की भी मांग की गई है। इसके अतिरिक्त साल में जो अभी मेरे ख्याल से दस या बारह लीव मिलती हैं शायद, या छः सात लीव मिलती है, I am not confirm, तो उसमें बोला गया अतिरिक्त साल में चौदह से पंद्रह पेड हॉलीडे बढ़ाने की मांग भी शामिल होगी। भगवान उनकी जो बिरसा मुंडा है उनकी जयंती पर छुट्टी देने की मांग भी कोयला कंपनियों से की जाएगी। और बैठक में कौन-कौन शामिल था ये चीज़ें यहाँ पर लिखी गई हैं। चलिए अब देख लेते हैं क्या-क्या शामिल होगा मांग पत्र में। तो ये आप लोग के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसा कि देखिए फर्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है अटेंडेंस बोनस बेसिक का फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, ठीक है। अंडरग्राउंड अलाउंसेस जो मिलने चाहिए वो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलने चाहिए। कोल्ड फील्ड अलाउंसेस टेन परसेंट मिलने चाहिए। नर्सिंग अलाउंसेस पुनर्रक्षित बेसिक का फाइव परसेंट मिलना चाहिए। वॉशिंग अलाउंसेस बेसिक का जीरो फाइव परसेंट, ठीक है। विशेष भत्ता स्पेशल अलाउंसेस की अगर मैं बात करूं तो बेसिक का फाइव परसेंट बोला गया है। पूर्व कर्मी को लीज पर आवास मिलना चाहिए। एल एल टी सी पचहत्तर हज़ार व L T C fifteen thousand. Transport allowances car का अलग से मिलना चाहिए ट्वेंटी व दो चके का टेन परसेंट, ठीक है। योग्यता के आधार पर नौकरी मिले, ये बहुत अच्छी चीज़ है। पेंशन फंड में बीस रुपये प्रति टन का योगदान कंपनियां करें, ये भी एक बहुत अच्छी स्कीम है। ये आफ्टर रिटायरमेंट आपको काफ़ी प्रॉफिट होगा इससे। सी पी आर एम एस का भत्ता भी बढ़ाया जाए, कार भत्ता दिया जाए, अभी तक कार भत्ता नहीं दिया जाता, सिर्फ टू व्हीलर का दिया जाता है। काम के दौरान मरने पर मिलने वालों का मुआवजा पचास लाख रुपए हो, तीन साल का स्टडी लीव वेतन सहित। ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ है, जो लोग पढ़ना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा चीज़ है। तीन साल का स्टडी लीव वेतन सहित, रिटायरमेंट के साथ सिक लीव का भी भुगतान हो। नेक्स्ट है और लास्ट है तीस दिन के अर्जित अवकाश का भुगतान हो। तो ये ये चीज़ें उन्होंने शामिल करने की मांग की गई। पॉइंट्स मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं, काफ़ी हित में है कोयला कर्मियों के। देखते हैं हम इनमें से क्या-क्या चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं, क्या चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं। तो ये थी एक छोटी सी अपडेट जो I hope आप लोगों को भी लगा होगा कि इन्फॉर्मेटिव होगी। मुझे ऐसा लगा कि आप लोगों को इस चीज़ के बारे में जानना ज़रूरी है, या आप उसके एम्प्लॉई हैं या बनना चाहते हैं कुछ भी है, तो आपको हर एक छोटी छोटी से बड़ी अपडेट से आपको अवेयर रहना पड़ेगा, सब चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ये थी एक छोटी सी अपडेट, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ जो मुझे लगेगी आपके लिए प्रॉफिटेबल है।
तो नई अपडेट में ज़रूर लेकर के आऊँगी। और एक अगर आप लोगों में से अभी किसी का भी रिपोर्टिंग हो रही है या कोई रिपोर्टिंग कर रहा है जो मेरा वीडियो देख रहा है, जो टेक्नीशियन के जो अभी निकले हुए थे प्रोसेसिंग को जो आगे बढ़ाया गया है उसका रिगार्डिंग अगर कोई रिपोर्टिंग करने गया है या कोई अपने डॉक्यूमेंट्स का रिपोर्टिंग करके आया है, तो आप लोग अपने अगर सजेशन चाहें तो मेरे ईमेल आईडी पे शेयर कर सकते हैं कि कैसा एक्सपीरियंस रहा है, या तो उससे क्या होगा, बाकी जो बचे हुए स्टूडेंट हैं, बाकी जो बचे हुए कैंडिडेट्स हैं, उनको काफ़ी प्रॉफिट हो जाएगा। इकट्ठे उनको एक जगह से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो आप लोग चाहें तो मुझे मेल करके बता सकते हैं क्या क्या प्रोसेस थी, क्योंकि हालांकि मैंने बस सारी प्रोसेस बता रखी है, बट फिर भी इस बार कोविड के कारण कुछ भी चेंजेस आए हैं तो आप उसके बारे में ज़रूर मुझे बता सकते हैं। ईमेल आईडी मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, आप वहाँ पर जाके मुझे मेल कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.